हेलो फ्रेंड्स, आज इस video में मैं आपको YouTube का एक बहुत अच्छा अपडेट के बारे में बताऊंगा कि YouTube ने एक अपना नया QR Code generate किया है, लॉन्च किया है, जिससे आप अपना QR Code देख सकते हैं और किसी दूसरे का चैनल का भी QR Code आप कैसे देख सकते हो और उसको डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के बाद किसी को भी शेयर भी कर सकते हैं और उस QR Code को स्कैन करके क्या होता है, ठीक है, कौन सा पेज ओपन होता है, क्या सेटिंग ओपन होती है, वो भी बताऊंगा, ठीक है। और इससे आप YouTube के सब्सक्राइबर भी जल्द से जल्द बढ़ा सकते हैं, ठीक है। तो चलिए फ्रेंड्स शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए।
फ्रेंड्स आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ मैं बता दूं, अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपके पास ना कंप्लीट इन्फॉर्मेशन नहीं पहुंच पाती है, क्योंकि मैं बीच बीच में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताते रहता हूं। अगर आप वीडियो स्किप करके देखोगे ना तब आपसे वो पॉइंट मिस हो जाते हैं, ठीक है।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले आपको ना अपना YouTube चैनल ओपन कर लेना है, ठीक है। तो मैंने अपना चैनल यूट्यूब ऐप में ओपन कर रखा है, ठीक है। तो ये मेरा चैनल है App Crafting Hub. और तो इसका QR Code देखने के लिए कि QR Code कैसे डाउनलोड किया जाता है, ठीक है, तो एक थ्री डॉट एक बटन दिखाना ना, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये सेटिंग आप चाहे एंड्रॉइड मोबाइल में ओपन कर सकते हो या आईफोन मोबाइल होगा ना वहां पर भी ओपन कर सकते हो, सेम प्रोसेस आपको फॉलो करना होगा। तो थ्री डॉट पे क्लिक करने के बाद एक ऑप्शन दिखेगा आपको ना शेयर, इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब जो शेयर वाला पॉपअप होगा ना वो यहाँ पर ओपन हो जाएगा, ठीक है। और थोड़ा आप नीचे स्क्रॉल करोगे ना एक ऑप्शन दिखेगा आपको QR Code, ठीक है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। अब फ्रेंड्स QR Code यहाँ पर डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। तो आगे मैं बताऊंगा कि अपना और किसी दूसरे का चैनल का भी QR Code आप कैसे देख सकते हो और डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो ये तो फ्रेंड्स आपका चैनल का QR Code यहाँ पर ओपन हो चुका है, ठीक है। और आपका चैनल का नाम आ चुका है और हैंडल आ चुका है, ये मेरा App Crafting Hub और ये मेरा QR Code यहाँ पर आ चुका है। और जो भी मेरी चैनल की डीपी होगी ना, यूट्यूब चैनल की मेरी जो डीपी है, प्रोफाइल पिक्चर है, वो यहाँ पर आ चुकी है और यूट्यूब का आइकन आ चुका है, ठीक है। तो इस QR Code को डाउनलोड करने के लिए एक ऑप्शन दिख रहा है ना आपको, सेव टू Camera रोल, इस पर आपको क्लिक कर देना है और ये ये इमेज सेव हो चुकी है, यहाँ पर एक पॉपअप आ चुका है, ठीक है। और इसको देखने के लिए QR Code किधर डाउनलोड हो चुका है, तो मैं गैलरी में चला जाता हूँ अपने मोबाइल की। ये गैलरी मैंने ओपन कर ली है और ये वाला फर्स्ट वाला इस पर मैंने क्लिक कर दिया और इस पर क्लिक कर दिया। ये मेरा फ्रेंड्स मेरा QR Code YouTube channel का डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। और डाउनलोड करने के बाद आप शेयर वाले बटन पर क्लिक करके इसको आप किसी को भी शेयर भी कर सकते हो, ठीक है, व्हाट्सएप से, स्काइप से, कोई भी ऐप से, ठीक है।
फ्रेंड्स अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमेशा कुछ नया सीखना चाहते हैं तो हमारे चैनल App Crafting Hub को ये सब्सक्राइब वाले बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब करिए और नोटिफिकेशन आइकन पर क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दें, यानी जब भी हम कोई नए वीडियोस यूट्यूब पर अपलोड करेंगे ना उस वीडियो के नोटिफिकेशन आपके मोबाइल पर आ जाए ताकि आप वो मिस ना कर पाएँ। फ्रेंड्स अगर आप हमारी वीडियोज़ पर कुछ सुझाव देना चाहते हैं या अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तब आप कमेंट करके भी हमें बता सकते हैं, ठीक है। तो मैं हमेशा अपने यूज़र के साथ इंगेजमेंट बनाए रखता हूँ, उनकी कमेंट का हमेशा मैं रिप्लाई देता हूँ।
तो फ्रेंड्स ये था कि QR Code को कैसे डाउनलोड करते हैं, ठीक है। अब मैं बताता हूँ कि किसी दूसरे का चैनल का QR Code कैसे डाउनलोड करते हैं और उसको उसके बाद दो तरीके बताऊंगा कि इस QR Code को दो तरीकों से कैसे स्कैन किया जाता है। तो उसके बाद इसको क्लोज कर लेते हैं, ठीक है। अब जैसे मुझे किसी दूसरे का QR Code download करना है, ठीक है, जैसे रोनाल्डो है, रोनाल्डो ने अभी अपना नया यूट्यूब चैनल बनाया था, ठीक है। तो मुझे उसका क्यूआर, उसके चैनल का, उसके यूट्यूब चैनल का QR Code download करना है, ठीक है। तो रोनाल्डो पे मैंने क्लिक कर दिया, रोनाल्डो चैनल पे मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। और ये पहला वाला चैनल आ चुका है, इस पर मैंने क्लिक करा और यहाँ पर आ चुका है, ठीक है। और इसके ऊपर काफ़ी लोगों ने यूट्यूब चैनल की वीडियो बनाई थी कि और 12 घंटे के अंदर इसने 2-3 मिलियन सब्सक्राइबर पार कर दिए थे, ठीक है। ये एक इस, इन्होंने नई हिस्ट्री बनाई थी, ठीक है। तो इसका चैनल का QR Code देखने के लिए ना इसका चैनल आपने ओपन कर लिया और सेम तरीके से थ्री डॉट पे जाना और शेयर वाले बटन पर क्लिक करना और QR Code एक बटन दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। और ये यहाँ पर इसका रोनाल्डो का यूट्यूब का QR Code यहाँ पर आ चुका है। इसी तरह से आपको इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो आप चाहे, ठीक है। और जैसे मैं स्क्रीनशॉट लेके दिखाता हूँ आपको, ये फ्रेंड्स मैंने स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले लिया है, ठीक है। और अगर आपको स्क्रीनशॉट नहीं लेना तो सेव टू Camera रोल पे क्लिक करके ये QR Code आपके गैलरी में सेव हो जाएगा, ठीक है। तो ये फ्रेंड्स ये तो मैंने QR Code download कर लिया दूसरे चैनल का भी, ठीक है। अब मैं बताता हूँ कि QR Code को स्कैन कैसे करते हैं। तो दो तरीके मैं बताऊंगा, ठीक है। तो पहला तरीका है आपको अपना Camera ओपन कर लेना है। Camera आपने ओपन कर लिया, अब जो गूगल लेंस होता है ना आपकी कैमरे में या आपके मोबाइल पर, उसमें आपको जाना है। जो ये मेरा गूगल लेंस है, इस पर मैंने क्लिक करा और उसके बाद जो गैलरी वाला एक बटन दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अब जिसका भी QR Code आपको स्कैन करना है ना उसको आपको क्लिक करना होगा, ठीक है। तो जैसे मेरा ये वाला QR Code है मेरे चैनल का, इस पर मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। चैनल का यूआरएल होगा ना, यूट्यूब चैनल का यूआरएल होगा, वो यहाँ पर आ चुका है, उस लिंक पर आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। और जैसे आप क्लिक करोगे ना, जिसका भी चैनल का QR Code वो होगा ना, उसका चैनल का प्रोफाइल पेज यहाँ पर ओपन हो चुका है, ठीक है। तो जैसे मैंने अपने चैनल का QR Code scan किया था, यहाँ पर मेरा चैनल ओपन हो होके यहाँ पर आ चुका है। तो फ्रेंड्स ये था पहला तरीका कि इस QR Code कैसे स्कैन करते हैं, ठीक है। अब मैं आपको दूसरा तरीका बताता हूँ। तो दूसरा तरीका ये है फ्रेंड्स, जैसे दूसरा मोबाइल है मेरे पास, ठीक है। तो दूसरे मोबाइल पर ये मैंने QR Code यहाँ पर भेज रखा है अपने यूट्यूब चैनल का, ठीक है। इसको कैसे स्कैन करते हैं दूसरे मोबाइल का, तो मैं अपने मोबाइल का Camera ओपन कर लेता हूँ। ये फ्रेंड्स मैंने क्यू आर, ये फ्रेंड्स मैंने अपने मोबाइल का Camera ओपन कर लिया। तो अब मुझे ना इस मोबाइल से दूसरे मोबाइल का QR Code scan करना है। जैसे आप गूगल पे फोन पे का QR Code scan करते हो वैसे ही आपको स्कैन करना है, ठीक है, अपने कैमरे से। तो ये, ये मैंने QR Code scan कर लिया और एक पॉपअप, ये पॉपअप आ चुका है यहाँ पर ना यूट्यूब का। इस यूट्यूब वाले बटन पर क्लिक कर दो आप। उस जैसे आप उस यूट्यूब वाले लिंक पर क्लिक करोगे ना, और जिसका भी QR Code वो होगा यहाँ पर उसका चैनल ओपन हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप दो तरीकों से किसी भी यूट्यूब के चैनल का QR Code scan कर सकते हो। और इस QR Code को आप चाहे फेसबुक पर लगा सकते हो, चाहे इंस्टाग्राम पर, या अपने यूट्यूब चैनल की कम्युनिटी पोस्ट में भी आप इस QR Code को शेयर कर सकते हो, ठीक है। तो फ्रेंड्स अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों पर शेयर करना, ताकि उनको भी पता चल सके कि यूट्यूब का नया अपडेट क्या है और यूट्यूब चैनल का QR Code कैसे डाउनलोड करते हैं और उसको कैसे स्कैन करते हैं। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a nice day.